नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। दोस्तों, मैं हूं deepanshu वाजपेयी और आपका स्वागत है हमारे YouTube channel iti tech education पर। दोस्तों, आज हम आईटीआई से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेकर के आए हैं। इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी लगेगी फिटर और टर्नर ट्रेड में आखिर अंतर क्या है। इसी विषय पर पूरा वीडियो है, इसकी डिमांड की गई थी कमेंट के माध्यम से, उसी पर ये पूरा वीडियो है। दोस्तों, समय को बर्बाद नहीं करेंगे, सीधे हम टॉपिक पर आते हैं। दोस्तों दोस्तों सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि इस वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी क्या लगेगी। दोस्तों, इसमें आपको जानकारी लगेगी फिटर और टर्नर ट्रेड में अंतर क्या है, आखिर इन दो ट्रेडों में अंतर क्या है और फिटर और टर्नर ट्रेड में समानताएं क्या हैं, इन दोनों ट्रेडों में अंतर और समानताएं क्या हैं, इसी विषय पर संपूर्ण वीडियो है। इसका वीडियो संपूर्ण विश्लेषण किया जाएगा इस वीडियो के माध्यम से, अभी आप देखेंगे। तो दोस्तों, आगे वाली सीन पे चलते हैं। दोस्तों, समय को बर्बाद नहीं करेंगे, सबसे पहले हम देख लेते हैं फिटर ट्रेड के बारे में। दोस्तों, फिटर ट्रेड का अगर परिचय की बात करें, जैसा कि आपको नाम से ही पता चल जा रहा होगा कि किसी पार्ट्स को आपस में फिट करने को ही फिटर कहते हैं। अतः इसका परिभाषा इस प्रकार हम दे सकते हैं। फिटर वह कारीगर होता है जो धातु के हिस्सों को विशेष आकार देता है, मशीन यंत्रों व पार्ट्स की कटिंग या फिटिंग करता है, तब मशीन की मरम्मत आदि का कार्य फिटर करता है। दोस्तों, तो ये तो परिचय रहा फिटर का। दोस्तों, अब हम देख लेते हैं टर्नर ट्रेड का परिचय। तो टर्नर ट्रेड का परिचय दोस्तों इस प्रकार है कि टर्नर वह कारीगर होता है जो लेथ मशीन की सहायता से किसी धातु या लकड़ी के टुकड़े को या उसकी जो है आकार को सही आकार देता है उस टुकड़े को, उसे हम दोस्तों टर्नर कहते हैं। टर्नर ट्रेड आईटीआई की एक इंजीनियरिंग कोर्स है जो कि मैन्युफैक्चरिंग तथा प्रोडक्शन कैटेगरी में आता है। तो दोस्तों, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, फिटर और टर्नर के ट्रेड के बारे में आपको परिचय हो गया है। दोस्तों, समय बर्बाद नहीं करते हैं। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आते हैं सीधे टॉपिक पर। अब हम देखते हैं इन दोनों ट्रेडों में आखिर शैक्षिक योग्यता क्या निर्धारित की गई है। जहां हम बात करते हैं फिटर और टर्नर ट्रेड की, तो फिटर के लिए दसवां पास गणित व विज्ञान विषय के साथ में होना अनिवार्य है। बिल्कुल सेम इसकी योग्यता टर्नर ट्रेड के लिए भी निर्धारित की गई है, जिसमें योग्यता है दसवां पास गणित व विज्ञान विषय के साथ में। तो दोस्तों, इस, इस प्रकार हम देख सकते हैं, इस प्रकार हमको पता चल जाएगा कि शैक्षिक योग्यता फिटर और टर्नर की लगभग समान ही है। अब हम बात करते हैं प्रशिक्षण अवधि की। प्रशिक्षण अवधि की बात करें तो फिटर के लिए दो वर्ष का कोर्स होता है, बिल्कुल सेम टर्नर के लिए भी दो वर्ष का कोर्स होता है, यानी चार सेमेस्टर इसमें भी होते हैं और चार सेमेस्टर टर्नर में भी होते हैं। तो अगर यहाँ तक हम देखें तो फिटर और टर्नर की प्रशिक्षण अवधि लगभग समान ही है। दोस्तों, अगले टॉपिक पर आते हैं। अब हम बात करते हैं फिटर और टर्नर की शाखा के बारे में। फिटर जो है वो मैकेनिकल इंजीनियरिंग की एक शाखा है, बिल्कुल सेम ही टर्नर भी एक मैकेनिकल इंजीनियरिंग की शाखा है।
अब देखते हैं कि फिटर किसके द्वारा संचालित होती है। दोस्तों यहाँ पर आपको बहुत ही ध्यान से सुनना पड़ेगा, बहुत ध्यान से देखना पड़ेगा कि फिटर जो है ncvt के द्वारा संचालित होती है, लेकिन ये जो संचालन होता है किसी किसी राज्यों में, प्रत्येक राज्य में अलग-अलग भी हो सकता है। इसीलिए आपको सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि आपको प्रवेश लेते समय इस बात का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा कि ट्रेड ncvt है या scvt है। ncvt या national counselling of vocational training और एस, scvt जो होती है वो स्टेट लेवल की होती है, ncvt नेशनल लेवल की होती है। बहुत सारी कंपनियां हैं, बहुत सारी फैक्ट्रियां हैं जो ncvt को तो मान्यता प्रदान करती हैं बट scvt को मान्यता प्रदान नहीं करती हैं, वो अपने यहाँ अप्रूव नहीं करती हैं। तो इसका विशेष आपको ध्यान रखना पड़ेगा। दोस्तों बात करें ट्रेड की तो फिटर और टर्नर दोनों ncvt ट्रेड होती हैं। खास करके आपको बता देते हैं विश्व कि जो दो साल के ट्रेडें होती हैं, जिन ट्रेडों का जो प्रशिक्षण अवधि होती है दो वर्ष की होती है, वो ज़्यादातर ट्रेडें ncvt की होती हैं। scvt के ट्रेड जो होती है वो आपकी वन ईयर की होती है या सिक्स मंथ की होती है। दोस्तों इस बात को आपको बेहद बहुत ही बारीकी से समझना पड़ेगा। नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं दोस्तों। अब हम दोस्तों बात करते हैं फिटर और टर्नर की कोर्स फीस के बारे में। दोस्तों सरकारी आईटीआई में चार हज़ार से पाँच तक आपको फिटर या टर्नर ट्रेड से अगर आप प्रवेश लेना चाहते हैं तो सरकारी आईटीआई में चार, चार से पाँच हज़ार तक का खर्चा आएगा। लेकिन दोस्तों ये खर्चा प्रत्येक राज्य के लिए अलग-अलग भी हो सकता है। बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जो चार से छः हज़ार या चार से दो हज़-, चार से पाँच हज़ार या तीन से चार हज़ार तक का खर्चा कहीं-कहीं आता है। तो इस बात का आपको विशेष ध्यान देना पड़ेगा कि प्रत्येक राज्य में इसके फीस का ड्यूरेशन जो है निर्धारित किया गया है वो कम या ज़्यादा हो सकता है। अगर आप बात करें दोस्तों प्राइवेट की, तो प्राइवेट में आईटीआई में तीस हज़ार से चालीस हज़ार तक का खर्चा आ सकता है। दोस्तों सबसे महत्वपूर्ण समझने वाली बात यह है कि फिटर की जो आईटीआई होती हैं वो ज़्यादा संख्या में, संख्या में आईटीआई होती हैं। टर्नर की प्राइवेट आईटीआई की संख्या थोड़ा सा कम होती है, इसीलिए फिटर की थोड़ी सी फीस कम हो सकती है, टर्नर की फीस ज़्यादा हो सकती है। ये बात आपको अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा दोस्तों। दोस्तों अगर हम बात करते हैं प्रवेश प्रक्रिया की, तो प्रवेश में दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म डालने के बाद में एक काउंसलिंग प्रोसेस होता है। ये गवर्नमेंट की बात बता रहे हैं दोस्तों। गवर्नमेंट के लिए अगर आप प्रवेश लेना चाहते हैं तो उसके लिए ऑनलाइन फॉर्म डालना पड़ेगा। उसके बाद मेरिट बनेगी, मेरिट हाई फाई जाती है कैसी जाती है वो आपको देखना पड़ेगा दोस्तों। मेरिट में लिस्ट नाम है, उसके बाद में काउंसलिंग होगी आपकी। काउंसलिंग प्रक्रिया के होने के बाद में आपको उसमें प्रवेश मिल जाएगा। जाहिर सी बात है गवर्नमेंट में मेरिट थोड़ा सा ऊंची ही बनती है, ज़्यादा लंबी बनती है। तो दोस्तों अगर हम बात करें प्राइवेट की, तो प्राइवेट में ऑनलाइन फॉर्म डालने के बाद में प्राइवेट में आपको सीधे प्रवेश पहले आओ पहले पाओ के आधार पर मिल सकता है। पहले आओ पहले पाओ के आधार पर इसलिए क्योंकि गवर्नमेंट जो प्राइवेट आईटीआई होती हैं वो एडमिशन जो है जल्दी जल्दी करना चाहती हैं और जल्दी जल्दी करती भी हैं। तो अगर आप पहले पहुँच गए हैं तो आपको प्रवेश मिल सकता है, नहीं तो आप वहाँ अगर एडमिशन फुल हो गए हैं तो आपको प्रवेश मिलना दिक्कत हो सकती है, नहीं मिल सकता है दोस्तों। अब हम अगले टॉपिक पर आते हैं। अगर इसके बाद देखते हैं, अगर आईटीआई करने के बाद में फिटर या टर्नर ट्रेड से अगर आईटीआई किसी ने कर ली है तो उसके बाद उसको उच्च शिक्षा कहाँ कहाँ मिल सकती है या क्या मिल सकती है। दोस्तों इसके बारे में हम देखते हैं कि पॉलिटेक्निक डिप्लोमा को सेकेंड ईयर में आप मैकेनिकल ट्रेड से फिटर ट्रेड से आईटीआई करने के बाद में पॉलिटेक्निक डिप्लोमा के द्वितीय वर्ष में आपको सीधे प्रवेश मिल जाएगा। यानी लेटर एंट्री के माध्यम से आप पॉलिटेक्निक का, का जो तीन वर्ष का डिप्लोमा होता है उसमें आपको सीधे द्वितीय वर्ष में आपको प्रवेश मिल जाएगा मैकेनिकल ट्रेड से। उसको मैकेनिकल से डिप्लोमा करने के बाद में आप इंजीनियरिंग का से स्नातक भी कर सकते हैं, बीटेक हो या फिर बीई हो, ये कोर्स भी आप आराम से कर सकते हैं दोस्तों। बिल्कुल सेम शिक्षा, उच्च शिक्षा जो प्राप्त करने का जो इसमें दिया गया है प्रोसेस ये भी है। इसमें टर्नर में भी आप पॉलिटेक्निक डिप्लोमा सीधे सेकंड सेकंड ईयर में कर सकते हैं मैकेनिकल ट्रेड से, और डिप्लोमा करने के बाद में आप स्नातक बीटेक या बीई इसमें भी कर सकते हैं दोस्तों। तो ये आपके लिए विशेष तौर से आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। चलते हैं अगले टॉपिक पर। अब हम देखते हैं जॉब के बारे में। दोस्तों अगर फिटर ट्रेड से आपने आईटीआई करी है या टर्नर ट्रेड से आईटीआई करना चाहते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण होता है कि आपकी उम्र सीमा क्या है, आयु सीमा क्या है, कि कैसे एडमिशन मिल पाएगा हमें। तो आयु सीमा का निर्धारण जो किया गया है वो न्यूनतम चौदह वर्ष और अधिकतम चालीस वर्ष का निर्धारण किया गया है। अगर आपकी कम से कम चौदह वर्ष की उम्र है तो आप आईटीआई के फिटर या टर्नर ट्रेड में प्रवेश ले सकते हैं, और अधिकतम आपकी चालीस वर्ष उम्र सीमा है तो वो उसमें आप प्रवेश ले सकते हैं। लेकिन ये नियम प्रत्येक राज्य के लिए एक समान लागू नहीं होता है। किसी किसी राज्य में इसमें फेरबदल जो है हो सकता है, फेरबदल किया जा सकता है या फिर फेरबदल होता भी है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको किसी प्रकार की दिक्कत हो रही हो, टॉपिक को समझने समझने में दिक्कत हो रही हो, या फिर और भी किसी प्रकार की समस्या हमसे आपको लग रही हो, तो आप कमेंट के माध्यम से आप हम तक बताइएगा, जिससे कि मैं इसमें सुधार कर सकूँ और मैं कोशिश कर सकूँ कि आपको अच्छे से अच्छा तरीके से समझाया जा सके दोस्तों। अब बात करते हैं जॉब के बारे में। दोस्तों अगर आपने फिटर या टर्नर ट्रेड से आईटीआई करी है तो आपको तीन प्रकार के चांसेस मिलते हैं, सरकारी जॉब के चांसेस, प्राइवेट जॉब के चांसेस या स्वरोजगार के चांसेस। गवर्नमेंट आईटीआई गौर सॉरी गवर्नमेंट नौकरी भी जॉब मिल सकती है, प्राइवेट जॉब भी मिल सकती है, या दोनों जॉबें नहीं मिल सकती हैं तो आप अपना खुद का बिजनेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। इसको डीपली से आगे चैप्टर में आपको समझा देंगे अच्छी तरीके से हम। अब हम बात कर लेते हैं सरकारी जॉब की। फिटर या टर्नर ट्रेड से अगर आपने आईटीआई करी है तो आपको सरकारी जॉब में देखा जाए तो रेलवे, रक्षा विभाग, राज्य सरकार व भारत सरकार के अधीन सभी नवरत्न तथा महारत्न कंपनियों में जॉब लग सकती है। रेलवे के टेक्नीशियन में जो जॉबें मिलती हैं, जॉब वगैरह वैकेंसी खाली रहती हैं, लोको पायलट में खाली रहती हैं वैकेंसी, उनमें आप जॉब आराम से पा सकते हैं। रक्षा विभाग के डीआरडीओ में, एमईएस में, ओएफबी में और नेवल डॉकयार्ड में, यहाँ पे आप रक्षा विभाग के माध्यम से भी जॉब पा सकते हैं। बात करते हैं राज्य सरकार के, तो पीडब्ल्यूडी में और नलकूप विभाग में या परिवहन विभाग में आप जॉब पा सकते हैं दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों भारत सरकार के अधीन सभी नवरत्न तथा महारत्न कंपनियों की बात करें तो H L, भेल, गेल, सेल, एनटीपीसी, ओएनजीसी आदि में आप यहाँ पे सरकारी यानी जो भारत सरकार के अधीन जो फैक्ट्रियाँ काम करती हैं वहाँ भी आराम से आप जॉब पा सकते हैं दोस्तों। अब हम बात करते हैं प्राइवेट सेक्टर की। अगर आपने फिटर ट्रेड से आईटीआई करी है तो लगभग सभी प्रकार की कंपनियों में आपको जॉब के चांसेस मिल सकते हैं। यानी आप किसी भी प्रकार की कंपनी होगी वो फिटर की वैकेंसी करती है, आप वहाँ जॉब आराम से कर सकते हैं। बात टर्नर की करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग, मैकेनिकल प्रोडक्शन या मैन्युफैक्चरिंग कंपनियाँ जितनी होती हैं वो टर्नर को जॉब देती हैं। यानी जो भी मैकेनिकल प्रोडक्शन प्रोडक्शन का काम करती है, मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है जो कंपनी, वहाँ पे टर्नर की वैकेंसी खाली रहती है और वहाँ पे आपको जॉब आराम से मिल सकती है दोस्तों। नेक्स्ट टॉपिक पर पहुँचते हैं दोस्तों, स्वरोजगार पर। अगर आपने फिटर ट्रेड से आईटीआई करके और टर्नर ट्रेड से आईटीआई करने के बाद में आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं लगी, क्योंकि गवर्नमेंट जॉब में बहुत सी मारामारी होती है, उसमें बहुत सारी परीक्षाओं का आयोजन किया जाता है जिसको आ, सभी लोगों के जो है किस्मत में नहीं होता है। कह सकते हैं कि गवर्नमेंट जॉब सबकी किस्मत में नहीं होता है। अगर मान लिया ना लगे, प्राइवेट जॉब आप करना नहीं चाहते हैं, अब आप सोच रहे होंगे कि अब खुद का बिजनेस ही क्यों नहीं स्टार्ट किया जाए। तो अगर आप खुद का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो फिटर या टर्नर ट्रेड आपके लिए बहुत ही बेहतरीन ट्रेड साबित हो सकती है दोस्तों। स्वरोजगार की बात करें तो फिटर ट्रेड से आईटीआई करने के बाद में खुद की एक वर्कशॉप भी आप खोल सकते हैं, या फिर दूसरा हार्डवेयर की आप शॉप खोल सकते हैं दोस्तों। बहुत ही बढ़िया मौका आपके लिए है। वही बात अगर हम टर्नर ट्रेड की करें तो सॉफ्ट गियर से संबंधित आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, या हार्डवेयर की शॉप खोल सकते हैं, या कार से संबंधित आप अपना वर्कशॉप खोल सकते हैं, जिसमें लेथ मशीन या ड्रिल मशीन आप लगा करके आराम से अपना बिजनेस ग्रो कर सकते हैं या गेन कर सकते हैं। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेड हैं और स्वरोजगार के लिए बहुत अच्छे अच्छे इसमें चांस मिलते रहते हैं दोस्तों। अब हम जो बात कहने वाले थे, जो पूरा वीडियो का निचोड़ है, उसको हम अगले टॉपिक में अच्छी तरीके से आपको समझाएंगे। तो दोस्तों मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, दोस्तों अभी तक आपने हमारा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और बेल आइकन यानी घंटे वाले बटन जरूर दबा दीजिएगा। किसी प्रकार को आपको दिक्कत महसूस हो रही हो तो आप उसको कमेंट के माध्यम से आप जरूर बता सकते हैं दोस्तों। अब हम जो बहुत महत्वपूर्ण जो है वीडियो का जो निचोड़ है उसके माध्यम से आपको हम बताना चाहते हैं, तो जो चार्ट के माध्यम से कि आपको कहाँ कहाँ किस प्रकार की अच्छी जॉब मिल सकती है दोस्तों। अगर हम बात करें दोस्तों फिटर और टर्नर की, फिटर और टर्नर, इन किसी से भी अगर आपने आईटीआई करा है, अगर आप केंद्र सरकार की जॉब करना चाहते हैं तो चांस की बात कहाँ पे आपको कितने अच्छे चांस किस आई ट्रेड से आपको मिलेंगे अच्छे, वो इस चार्ट के माध्यम से समझा रहे हैं दोस्तों। ये चार्ट जो है बहुत ही लोगों से एक्सपीरियंस होल्डर जो हैं, अन्वेषक हैं या टेक्नीशियन हैं, जो जॉब कर रहे हैं, प्राइवेट में जॉब कर रहे हैं, गवर्नमेंट में जॉब कर रहे हैं, या फिर ऐसे जो हैं इंस्ट्रक्टर हैं वगैरह हैं, उन लोगों से ये ये चार्ट समझ के अच्छी तरीके से उन लोगों से मिल के बनाया गया है। इसमें किसी प्रकार का हमने खुद अपने स्वतः अपने आप हिसाब से नहीं बनाया है। बहुत ही महत्वपूर्ण लोगों से इस चार्ट को हमने मेंटेन करवाया है और उनका ये मत है, उन्हीं लोगों के हिसाब से मैं आपको आ, उनकी बात आप तक पहुंचा रहा हूं दोस्तों। दोस्तों अगर आप गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, फिटर ट्रेड से आप केंद्र सरकार की जॉब करना चाहते हैं, तो लगभग चांस है पचासी परसेंट आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। दोस्तों वहीं अगर बात हम टर्नर ट्रेड की करें तो नब्बे परसेंट चांस हैं आपके कि आपको गवर्नमेंट जॉब लग सकती है। अब आपके मन में ये विचार हो रहा होगा कि फिटर से पचासी परसेंट और टर्नर से नब्बे परसेंट आखिर ऐसा क्यों है? दोस्तों ऐसा होता इसलिए है क्योंकि फिटर की जो आईटीआई, जो प्राइवेट आईटीआई की संख्या है वो ज़्यादा आईटीआई की संख्या होती है। उससे ये होता ये है कि उससे ज़्यादा लड़के निकलते हैं। जब ज़्यादा लड़के निकलते हैं तो वैकेंसी तो उसकी ज़्यादा निकली है, लेकिन लड़के उसमें ज़्यादा हो जाते हैं तो उसमें कंपटीशन थोड़ा सा टफ हो जाता है। गवर्नमेंट जॉब के लिए कंपटीशन टफ हो जाता है। इसीलिए आपको पचासी परसेंट तक हमने इसमें रखा गया है कि पचासी परसेंट तक चांस है कि आपकी गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। वहीं अगर हम बात टर्नर की करें तो टर्नर केवल गवर्नमेंट आईटीआई में ही ज़्यादातर ट्रेडें होती हैं, प्राइवेट में बहुत बहुत कम ही संख्या में आपको मिलती हैं, क्योंकि प्राइवेट में संचालन करना बहुत ही मुश्किल होता है इस ट्रेडों का, क्योंकि इसके लिए बहुत सारी मशीनों का जो परचेस करना पड़ता है, इसीलिए थोड़ा सा मुश्किल होता है। और लड़कों की संख्या इसमें भी कम होती है और वैकेंसी भी कम होती हैं, लेकिन लड़कों की संख्या कम होने की वजह से इसमें ज़्यादातर लड़कों की जॉब इसमें लग जाती है, अगर जो को पढ़ने वाला है तो। ऐसा थोड़ी नहीं कि आईटीआई करने के बाद में आप घूम फिर रहे हैं आपकी जॉब लग जाएगी, ये संभव नहीं है। तो वहीं अगर बात की जाए सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब की तो पचासी परसेंट चांस है फिटर ट्रेड से करने के बाद में, टर्नर ट्रेड से आपके नब्बे परसेंट चांस हैं कि गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी। वहीं अगर हम बात करें राज्य सरकार की जॉब चांसेस के, तो फिटर ट्रेड से आईटीआई करने के बाद में आपके चालीस परसेंट चांस हैं कि आपकी राज्य सरकार की जॉब लग जाएगी, चाहे वो पीडब्ल्यूडी विभाग हो, चाहे आपका नलकूप विभाग हो, या फिर परिवहन विभाग, या फिर कोई और अलग विभाग हो। दोस्तों वही अगर आप बात टर्नर ट्रेड की करें तो टर्नर में पैंतीस परसेंट चांस हैं कि टर्नर ट्रेड के, के माध्यम से आपको राज्य सरकार की जॉब लग जाएगी। दोस्तों यहाँ तक तो हम देखा जाए फिटर ट्रेड आपकी एक अच्छी ट्रेड साबित हो रही है। वहीं दोस्तों अगर हम बात करें स्वरोजगार की, तो फिटर ट्रेड से करने के बाद में आपको पंचानवे परसेंट चांस है कि स्वरोजगार आपका बिजनेस अच्छी तरीके से इस्टेब्लिश यानी आपका अच्छी तरीके से आपका जम सकता है बिजनेस। वहीं टर्नर टर्नर से बात करें तो नब्बे परसेंट चांस है कि आपका बिजनेस यानी स्वरोजगार में आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं, बिजनेस आपका आपका अच्छा ग्रो कर सकता है दोस्तों। तो ये दोस्तों वीडियो था आशा है कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा, क्योंकि ये हम जो है बहुत अच्छे अच्छे लोगों से हमने मिल के बनाया है इसको। उनका मत है, उनका मत पूरा इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने की कोशिश की है हमको। आशा है कि आप लोगों को पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब हमारा चैनल जरूर कर दीजिएगा अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो आप तुरंत ही बेल आइकन यानी घंटे वाले बटन दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको हमारे नए नए वीडियो आप तक आराम से पहुँचते रहें, जिसमें आईटीआई से संबंधित आपको जानकारी आराम से मिलती रहे। दोस्तों, तब तक के लिए दोस्तों आज्ञा दीजिए अगले वीडियो तक के लिए। अगर आप किसी एक महत्वपूर्ण विषय पर वीडियो बनाना चाहते हैं कि इस विषय पर वीडियो बने, तो आप उसको कमेंट के माध्यम से हम तक पहुंचाइएगा। मैं कोशिश करूंगा पूरी कि उस पर वीडियो आपको बनाया जाए। दोस्तों।